Good morning student, कैसे वाप लोग? चलिए आज हम study सुरू करते हैं LKZ क्लास क्या नामे बुक का? All-in-one क्या नामे बुक का? All-in-one तो आज हम वर्ण माला का कौन सा पर्ट परेंगे? Third part आपने तो A से लेकर छोटे A तक पढ़ लिया है ना आज हम बड़े A से अंगर तक पढ़ेंगे तो चले तो हम सुरू करें study तो देखें आपने पिछले कलास में बहुत अच्छे response दिया आपने सारी जवाबे दियें तो आगे भी ऐसी करना है सब का याद करना है, सब चीज़े याद करनी है तो चले हम सुरू करते हैं बड़े A से कौन-कौन से वर्ड होते दिखाई ना आपको, कीता सरे वर्ड़े हैं बड़े A से? था तो पढ़ते हैं कि क्या क्या है बड़े A से? अनग अनग क्या होता है ये? चश्मा आपके कोई grandfather या कोई होगा जिसको रोशनी कम होगी तो वो क्या करते है एनक का यूज़ करते है चस्मा पहनते है तो वो क्या है एनक अब देखेंगे और क्या होता है बड़े से एरावत एरावत मिन्स क्या होता है आपने हाथी तो देखा ही होगा जिसकी सून्ड भी लंबी होती है किया है बड़े से ambulance बड़े से ambulance आपने ambulance देखा है जिसमें कि हम जब कोई बिमार होता है तो हम call करते हैं ambulance को तो क्या होता है कि जो hospital में हम call करते हैं वो क्या करते है ambulance बेशता है ताकि इसमें जो भी व्यक्ति बिमार हो बिमार होते हैं तो इसमें जाते हैं तो रास्ते में भीर भार होती है अगर हम अपनी गारी से जाएंगे तो रास्ते में भीर होगी तो कोई हमें जल्दी से जगा नहीं देगा पर हम एंबुलेंस में जाएंगे अपने कोई भी बिमार हो तो क्या होगा सब उसको रास्ता दे देते हैं कि जा चो डिखेंगे चोटे ओसी औश अपने देखा है जब ठंडी मोसम ठंडा का मोसम होता है ह। थंडी Most Sunday Day का बंठी है तो ब Next Time शच्बरख पार्क में जाते हो तो कह भुल देखती हो ना की ठोटी ठोटी बूंधे परही रहती है तो हम क्या बोलते है जैते की भी ऑस आपको साफ दुपता है उसको उसको यह कोडिक करना होता है या फिर कृटना होता है तो हम किसे में करते हैं ओखली में करते हैं दिख रहा है आपको यहाँ पे ओखली की पिच्चर इधर देखते हैं छोटे ओसे ओढ़नी हम जो गल्स होती है तो क्या करती है जब शूचोल और पैंदी है तो ओढ़नी लेती है ना तो क्या करती है ओढ़नी ओढ़नी का यूज क कि खूचे हैं कि क्या होता है आस हिए बड़ेोसी बड़ेोसी ओर ये घंडे collision होगी और हमारmotion आपकी ममा भी होगी न it nesse नकिक्राइब ने ओरएं ये तो क्या हो विल्ड़े लेकिन जो पहले था तो हम ओषदी का यूज़ करते थे इन सबी चीजों को बना कर और फिर हम दवाई के रूप में इनका इस्तेमाल करते थे तो बड़े ओसे ओषदी और बड़े ओसे ओरत आज हमने ये वर्ड सीखे बड़े ओसे क्या क्या होते अब देखेंगे आगे क्या है अंग सी अंगूर आपने तो अंगूर खाया ही होगा ना अंग सी अंगूर देख रहे हैं आपको कितने छोटे छोटे अंगूर भी दिख रहे हैं आपको और आपको तो खाया भी होगा तो कैसा लगता है वो आप वीडियो जब हम वीडियो को लिंग करेंगे तो आप बताएंगी कि अंगूर कैसा होता है और कैसा लगता है खाने में आगे देखते हैं अंगा से क्या होता है अंगा खाली से क्या होता है अंडा क्या होता है अंग से क्या होता है अंडा अंग से क्या होता है अंगूर ठीक है तो आज हमने क्या सिखा अंग से अंगूर अंग से अंडा और जो हमारा लास्ट है वो क्या है अंगा खाली अंगा खाली तो आज हमने क्या सीखा बड़े ए से लेकर अंगा खाली तक अक्षर सीखे कि क्या क्या होते हैं तो आपको क्या करना है आपका homework है कि आप copy लेंगे अपने notebook लेंगे और आ से लेके अंगा तक उपर लिखेंगे आ से अंगा तक ठीक है यह आपने heading डाली फिर आप line कहतेंगे और सुन्देशी writing में क्या करेंगे आप आ से लेके अंगा तक लिखेंगे ठीक है सभी बचे चैक होगी जब आपको वीडियो को लिंग द्वारा देखा जाएगा ना तो आपसे copy भी मंगाई जागी तो आप क्या कर लेंगे कोपी भी लेका रखना और आपको सावे चीज़े यह याद करनी है ठीक है तो आज ही class हम यहीं पे खतम करते हैं